हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बिल्कुल फ्रेश और फूली हुई रोटी से रेसिपी। ये हमने एक रोटी ली है और इसको ठंडी कर होने के लिए रख दिया था। अब हम इसको एक चक्कू की सहायता से चारों तरफ से कट कर लेंगे इस तरीके से। ये हमने बिल्कुल फ्रेश रोटी ली है, बिल्कुल इस तरीके से हम इसको हल्का हल्का कट करेंगे और बैक से थोड़ा सा छोड़ देंगे इस तरीके से कि इस तरीके से ओपन हो जाए। ठीक है, ये हमने चीज़ को कद्दूकस कर लिया था। अब हम इसके अंदर चीज़ को फिल करेंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी हम बिल्कुल फ्रेश रोटी से बना रहे हैं और मार्केट में इसे cheese burst pizza के नाम से भी जान जानते हैं, बट हम इसको घर में ही बनाएंगे। ये देखिए, हम चीज़ को अंदर फिल कर देंगे और इसको हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। और अब हम इस पे देसी घी फैलाएंगे अच्छे तरीके से, बिल्कुल अच्छे तरीके से देसी घी फैलाएंगे इस तरीके से। ये आप अपने बच्चों को घर में बना के आसानी से दे सकते हैं। ये मैंने पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लिया है। अगर आपके पास पिज़्ज़ा पास्ता सॉस नहीं है तो आप सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छी तरह इस पर फैलाएंगे। ये मैंने बारीक बारीक अनियन कट रख कर रखी थी, अनियन भी इसमें अच्छी तरह फैला देंगे इस तरीके से। टमाटो टमाटो को भी हम बारीक बारीक कट कर लिया है और टमाटो को भी हम इस पर अच्छी तरह फैलाएंगे। आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हैं आप वो वेजिटेबल ले सकते हैं, जो भी आपके पास घर में है। ये मेरे पास शिमला मिर्च भी थी तो मैंने शिमला मिर्च को भी बारीक बारीक कट कर लिया है और हम इसको भी इस पर वेजिटेबल के साथ ऐड कर देंगे। अच्छी तरह इसको भी फैलाएंगे इस तरीके से। और जो हमने चीज़ कद्दूकस कर रखा था, अब इसके ऊपर से भी हम इसको चीज़ को फैला देंगे। अब आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर भी चीज़ फिल किया है और इसके ऊपर भी चीज़ फिल किया है। तो यह रेसिपी कितनी टेस्टी और कितनी यमी बनेगी। अब हम इस पर चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे।
आप जितने चिली फ्लेक्स अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, आप जितना तीखा पसंद करते हैं, क्योंकि पिज़्ज़ा पास्ता सॉस में भी मिर्ची होती है, उसके अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। अब हमने एक पैन गरम करने के लिए रख दिया था। पैन हमारा गरम हो चुका है तो उस पर हम आप ऑयल या घी किसी का भी यूज़ कर सकते हैं और उसको स्प्रेड करेंगे। और हम इसके ऊपर ये हमने जो रोटी है इसके ऊपर रख देंगे और इसको कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए कुक करेंगे। बिल्कुल, ये देखिए पाँच से छः मिनट हमारे हो चुके हैं और रोटी हमारी काफ़ी क्रिस्पी हो चुकी है। तो इससे हमारा पता चल जाता है कि रोटी हमारी सिक चुकी है और चीज़ भी हमारा मेल्ट हो गया है। ये हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है और अब हम इसको बीच में से कट कर लेंगे। आप कैसे भी शेप देना चाहें अपने अकॉर्डिंग। फ्रेंड्स, ये cheese burst pizza बिल्कुल रेडी है। आप इसको अपने बच्चों को आराम से खिलाएं। बच्चे कभी भी आपका, आपके कहेंगे मुझे पिज़्ज़ा खाना है तो आप बिल्कुल पाँच मिनट में इसको रेडी करके तैयार करके बच्चों को खिला सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.